हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग मैथमेटिक्स का एक बहुत ही महत्वपूर्ण फॉर्मूला जो बार बार यूज होता है, ए प्लस बी का whole square. ठीक है, ए प्लस बी का whole square is equal to क्या होता है, A square plus two A B plus B square. ठीक है, ये ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus two A B plus B square ka proof हम लोग कर सकते हैं मैथमेटिकली। कैसे ना, ए प्लस बी का whole square is equal to हम लिख देंगे A plus B into A plus B, फिर A plus B into A plus B दोनों को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको A square plus two A B plus B square मिल जाएगा। लेकिन आज हम लोग इसको ग्राफिकली मतलब Geometrically आज हम लोग इसका प्रूफ को देखेंगे, ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus two A B plus B square. ठीक है, तो आइए इसका हम लोग प्रूफ देखते हैं। तो इसका प्रूफ करने से पहले एक चीज आप लोग जानते हैं, उसको हम याद दिला देते हैं कि कोई भी एक स्क्वायर होता है, वर्ग, वर्ग का, का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, भुजा स्क्वायर, मतलब साइड का स्क्वायर। मान लीजिए इस स्क्वायर का प्रत्येक साइड जो है ए है, तो फिर इस स्क्वायर का मतलब इस वर्ग का जो क्षेत्रफल होगा वो होगा a square. ठीक है, ये कॉन्सेप्ट इसका प्रूफ में बहुत ही जरूरी है। चलिए देखिए, इसका प्रूफ के लिए हमने क्या किया, ए प्लस बी मतलब एक ए लेंथ और एक बी लेंथ लेना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, एक ए लेंथ, ए लेंथ हमने यहां से यहां ले लिया, ठीक है, यहां से यहां का लेंथ मान लीजिए ए है, फिर इसको और थोड़ा बढ़ा दिया, इसको हमने बोला बी, ये लेंथ है बी, और हमने क्या किया, ये ए लेंथ जो है इसको बेस करते हुए हमने एक स्क्वायर बना दिया, ठीक है, और ये बी लेंथ है, यहां पर से हमने एक ये जो लेंथ है यहां से यहां का, ये मान लीजिए ए, ये अगर ए है तो ये भी ए है, ठीक है, फिर ये अगर बी है तो ये भी बी है, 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 और ये क्या होगा, इसके बराबर होगा, मतलब ए होगा। तो ये एक स्क्वायर है, है ना, ए लेंथ का, ये एक रेक्टेंगल है, लेंथ होगा ए और ब्रेथ होगा बी, और ये भी एक रेक्टेंगल होगा, ये एक स्क्वायर होगा जिसका लेंथ होगा, जिसका साइड होगा बी। चलिए अब हम देखेंगे ये पूरा का जो एरिया होगा, पूरा का एरिया कैसे निकालेंगे, देखना पड़ेगा कि ये क्या है पूरा। तो ये ए और ये बी, मतलब ए प्लस बी, ये जो साइड हो गया ए प्लस बी, ये साइड क्या हो गया ए प्लस बी, ये भी साइड ए प्लस बी, ये क्या हो गया ए प्लस बी, ये भी ए प्लस बी, ये ए प्लस बी, ये भी ए प्लस बी, मतलब ये एक स्क्वायर हो गया जिसका प्रत्येक साइड ए प्लस बी है, ठीक है। तो इसका एरिया क्या होगा, ये अगर स्क्वायर हो, स्क्वायर हो गया तो इसका एरिया होगा ए प्लस बी का whole square, ये एरिया। अब हम क्या करेंगे कि इसका पूरा एरिया हो गया ए प्लस बी का whole square. अब हम क्या करेंगे कि ये जो स्क्वायर, ये रेक्टेंगल, रेक्टेंगल और ये स्क्वायर, ये चारों का हम एरिया निकाल के सम करेंगे, जोड़ेंगे तो इसके बराबर आएगा।
ठीक है, तो चारों को जोड़िए, इसका एरिया क्या होगा, ये तो एक स्क्वायर है तो इसका एरिया हो जाएगा a square. इसका एरिया क्या होगा, इसका एरिया ये एक रेक्टेंगल है इसीलिए इसका एरिया होगा A into B, length into breadth. इसका भी एरिया होगा वही A into B, length into breadth. और इसका एरिया क्या होगा, ये तो स्क्वायर है ना, स्क्वायर का एरिया होगा a square, सॉरी इसका साइड है बी, तो बी स्क्वायर होगा इसका एरिया। तो ये चारों का एरिया हमने निकाला, ये चारों का एरिया को जोड़ो, जोड़ने से तो इसके बराबर, ये पूरा जो होल जो स्क्वायर है इसके बराबर आना चाहिए, आएगा ही। ठीक है, तो a प्लस बी का whole square is equal इतना हो गया, यानी कि a square plus A B plus A B मतलब two A B plus B square. ठीक है, ये हमने प्रूव कर लिया। Thank you.